Hello friends, welcome back to my channel Odisha style. तो दोस्तों थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा कि आज एक हम जो कि iron syrup के बारे में बात करेंगे जो कि बच्चों के लिए है। तो इसका नाम है kidbest iron syrup. तो इसकी पूरी डिटेल मैं इस वीडियो में दूंगी। तो देने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपको, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो फ्रेंड्स ये जो वीडियो है ये जेन्युइन रिव्यू है। जैसे कि मैं, मेरा एक बेटा है, आपको अगर मेरे पहले वीडियो देख चुके हैं तो उसमें मैं बताई हूँ, ये मेरे बेटे को अभी मैं दे रही हूँ। तो मैं जो भी शेयर करती हूँ पूरा जेन्युइन रिव्यू ही शेयर करती हूँ, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है ऑलरेडी यूज हो रहा है, मेरे बेटे इसको ले रहा है, तो इसका क्या उसमें असर आ रहा है, कितना इसका साइड इफ़ेक्ट दे रहा है, ये पूरा जो रिव्यू है मैं आपके साथ शेयर करूँगी। मैं कोई प्रमोशनल वीडियो भी नहीं करती हूँ दोस्तों, ये आप सब जानते हैं। मैं जो भी करती हूँ जेन्युइन रिव्यू वीडियो बन आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये जो प्रोडक्ट है kidbest syrup, इसका जो कंपनी का नाम है HealthBest प्राइवेट लिमिटेड। ये मार्केट में बहुत ज़्यादा जैसे हेल्थ supplement प्रोवाइड करता है, जो कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। तो ये जो प्रोडक्ट है इसमें तीन चार Ingredients डाले गए हैं, जैसे कि इसमें Folic Acid भी है, जिंक है और iron है। ये स्पेशल iron syrup है जिन बच्चों में खून की कमी है, हीमोग्लोबिन की कमी है, साथ ही साथ बहुत वो कमज़ोर है, उनके लिए जो सिरप है बेस्ट है। तो कैसे आपको पता चलेगा बच्चों में खून की कमी, ये भी मैं बताऊंगी लास्ट में। तो पहले इस प्रोडक्ट के बारे में पूरी डिटेल्स दे देती हूँ। जैसे कि ये 200 एम एल के पैक में आता है। इसका जो प्राइस है टू फिफ्टी रुपीज़ है। ये आपको आप ऑनलाइन भी, ये मैंने ऑनलाइन ही परचेज की थी, जो कि वन एम जी से मैंने ऑर्डर किए थे। तो आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हो और medicine स्टोर जैसे फार्मेसी शॉप होते हैं उसमें भी जाके इसको ख़रीद सकते हो। तो दोस्तों इसका जो रिज़ल्ट है काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट है, क्योंकि ये कोई medicine नहीं है, ये one type of health supplement है जो कि बच्चों को दिया जाता है। आप जानते हैं बढ़ते उम्र के जो बच्चे हैं, चार साल से लेके आठ नौ साल तक जो बच्चे हैं, उनको उनके अंदर काफ़ी आपको चेंजेस देखने के लिए मिलेगा। बहुत ज़्यादा उनका हाइट ग्रोथ होता है, वो खाना भी नहीं खाते हैं, फस्ती होते हैं। बहुत बच्चे ऐसे, मेरे बेटे ही वैसी है, ये नहीं खाएंगे वो नहीं खाएंगे, इसलिए उनके अंदर जो न्यूट्रिशन जो न्यूट्रिशन जाने वाला था वो कम हो जाता है, न्यूट्रिशन का डेफिशिएंसी उनको हो जाता है। बहुत सारे ऐसी चीज़ होता है जो कि गाजर, बीट, ये सब बहुत ज़्यादा iron रिच food होता है, जैसे बीट होता है या पोमोग्रेनेट होता है, ये सब वो सब खाना नहीं चाहते हैं, ना फ्रूट खाते हैं ना वेजिटेबल खाते हैं। तो इसीलिए हम सबको अलग से उनको supplement देने की ज़रूरत है। तो ये वही सिरप है, एक हेल्थ supplement है दोस्तों, ये कोई medicine नहीं है। ये डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं। अगर आपके बेटा पहले से ही ऐसे iron supplement ले रहा है तो उसको देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ओवरडोज जो होता है काफ़ी हानिकारक होता है बच्चों के सेहत के लिए। तो इसीलिए डॉक्टर से कंफर्म करके ही ये कोई प्रोडक्ट देना स्टार्ट करें। तो दोस्तों iron की डेफिशिएंसी से बहुत प्रॉब्लम होता है, जैसे कि वेट गेन भी नहीं होता है, अंडर वेट बच्चे रह जाते हैं, उनके पैर जो रहता है उन पे लेग में बहुत ज़्यादा जोड़ों में दर्द रहता है, बाद दुखता है, रात को बोलते हैं मालिश करो मालिश करो, ये भी आपको प्रॉब्लम कभी भी दिखाई दे रहा होगा आपके बच्चों में। साथ ही साथ उनका जो भागा दौड़ी ज़्यादा करते हैं तो वो थक जाते हैं, उनकी इम्यूनिटी भी काफ़ी डाउन, इम्यूनिटी काफ़ी डाउन रहता है। जा मतलब बहुत बार ऐसे बीमार पड़ते हैं, बार बार बीमार पड़ते हैं। ये सब iron deficiency का कारण है दोस्तों, क्योंकि iron रिच food अब मिलता कहाँ है दोस्तों, आप जानते हैं ये तो फ्रूट वेजिटेबल ये सब इतना उनमें केमिकल डाले जाते हैं कि वो सब न्यूट्रिशन मिलता ही नहीं है हमको भरपूर मात्रा में हमारे शरीर को। इसीलिए हमको अलग से supplement लेने की ज़रूरत है। मैं भी iron supplement लेती हूँ हेल्थ कार्ड का, उसका भी वीडियो मैं दूंगी। तो ये बच्चों के लिए है, पाँच साल के उम्र के बच्चों, जो पाँच साल के हैं, पाँच साल फाइव प्लस जो बच्चे हैं उनको आप दिन में दो टीस्पून दे सकते हैं सुबह और शाम। तो डॉक्टर रिकमेंड करेंगे उसी हिसाब से दीजिएगा। पर दूध पीने के बाद कभी भी iron supplement आपको नहीं देना है, दूध के साथ नहीं देना है। आप अलग से जैसे कि दूध पीने से पहले शाम को दे दीजिए, नहीं तो सुबह दीजिए, ऐसे दीजिए, दो टाइम दीजिए, पर दूध के साथ कभी मत दीजिए iron supplement. ये जो सिरप है काफ़ी हेल्प किया है मेरे बेटों को, जैसे थका थका रहता है उसमें अभी एनर्जी पावर थोड़ा गेन हुआ है, साथ ही साथ बहुत चीज़ में वो इंटरेस्ट दे रहा है, जैसे पढ़ने में हो, गेम खेलने में हो, ये सब चीज़ में इंटरेस्ट भी दे रहा है। उसका जो हेल्थ इम्यूनिटी पावर भी काफ़ी डाउन रहता था वो भी काफ़ी बूस्ट हुआ है। ये सिरप बहुत ज़्यादा हेल्प किया है मुझे मेरे बेटे को हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए। तो दोस्तों जो डेफिशिएंसी है आपको कैसे पता चलता है बच्चों में, तो उनका जो आँख है वो पीला दिखने लगेगा, हाथ और पैर में भी पीला दिखने सा आपको खासकर जब अपने हाथ को आप थोड़ा दबाते हैं तो रेड दिखता है, तो वो उसमें वो पीला दिखने लगेगा। उनका जो टंग है वो भी आपको येलो ही दिखेगा, पेल कलर दिखेगा। तो ये है iron deficiency का जो सिम्टम है, आप डॉक्टर को दिखाइए, क्योंकि आजकल बच्चों में अनीमिया जैसे प्रॉब्लम काफ़ी बढ़ चुका है, इसीलिए आप ज़रूर एक बार iron टेस्ट करवा लीजिए अपने बच्चों को। तो दोस्तों ये जो सिरप है ये बच्चों को इम्यूनिटी पावर को स्ट्रॉन्ग करता है, साथ ही साथ बार बार बीमार पड़ने बच्चे जो बीमार पड़ते हैं उसको भी ये कम करता है और वेट गेन में भी ये काफ़ी हेल्प करता है। ये इसका जो बेनिफिट है आप ज़रूर एक बार ट्राई करें अगर आपके बच्चा कमज़ोर हो तो। अब इसके डोजेज़ के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों पाँच साल के जो बच्चे हैं तो उसको आप एक टीस्पून सुबह एक टीस्पून शाम को दे सकते हैं। तो इसका जो डोजेज़ है एज एंड वेट के अनुसार ही तय होता है। अगर आपके बच्चे ठीक है, हेल्दी है तो इसको देने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपके बच्चे कमज़ोर है तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें।